Welcome to Shrivastav classes. तो भाई SOL के, DU रेगुलर के और साथ ही साथ NCWEB के भाई बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो ये डाउट पूछते हैं कि अगर हमारी किसी सेमेस्टर में बैक आ जाती है, हम किसी सेमेस्टर में Fail हो जाते हैं या किसी सेमेस्टर में हमारा कोई एग्जाम छूट जाता है तो उसका भाई Degree पे क्या इंपैक्ट पड़ता है, साथ ही साथ हमारी मार्कशीट पे जो है वो क्या इंपैक्ट पड़ता है। टेंशन मत लो भाई, स्टेप बाय स्टेप आप लोगों को क्लियर करता हूँ। देखो भाई, आप लोगों को ये तो पता ही होगा आप लोगों की Degree में और आप लोगों की मार्कशीट में क्या अंतर है। जिन लोगों को नहीं पता मैं आप लोगों को समझाता हूँ। Degree जो होती है भाई ये आप लोगों को कंप्लीट आप लोगों का कोर्स करने के बाद मिलती है, ग्रेजुएशन करने के बाद मिलती है और ये जस्ट एक सर्टिफिकेट टाइप होता है जिसमें बस ये मेंशन होता है कि आपने जो है ये कोर्स कंप्लीट कर लिया है। जैसे आप लोगों को ट्वेल्थ पास आउट करने का एक सर्टिफिकेट मिलता है, इसी टाइप से भाई ग्रेजुएशन पास आउट करने का एक सर्टिफिकेट मिलता है जिसे हम कहते हैं Degree. और जो आपकी मार्कशीट होती है, मार्कशीट में भाई आप लोगों का जो है हर सेमेस्टर का भाई डेटा लिखा होता है कि आप किस सेमेस्टर में कितने पॉइंट्स मिले आप लोगों को, कितने ग्रेड्स वगैरह मिले, कितने मार्क्स वगैरह आप लोगों को मिले किस सब्जेक्ट्स वगैरह में, तो सारे सेमेस्टर वाइज डेटा होता है, इसे कहते हैं हम भाई मार्कशीट। अब इन दोनों पे भाई इंपैक्ट क्या पड़ता है अगर आपका किसी भी सेमेस्टर में या किसी भी सब्जेक्ट में जो है बैक आ जाती है या Fail हो जाते हो आप या पेपर छूट जाता है तो, तो पहले बात करते हैं भाई हम मार्कशीट की। मार्कशीट में देखो भाई क्या होता है, अगर आपके किसी भी सेमेस्टर में बैक आ जाती है या आप Fail हो जाते हो या आप लोगों के भाई एब्सेंट हो जाते हो, आप किसी सब्जेक्ट को नहीं दे पाते किसी भी रीजन से, सब में भाई स्टार जो है वो लगा दिए जाएंगे। सिर्फ उस एग्जाम में स्टार नहीं लगा होगा जिसका आपका बैक आया था या जिसका आपका आपने पेपर छोड़ा था, सिर्फ उस सब सब्जेक्ट में आप लोगों का स्टार नहीं लगाया जाता। तो I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि स्टार जो है ये आप लोगों का हटा दिया जाता है भाई अगर जो है आप लोगों की कोई बैक आती है या एब्सेंट आती है तो। बहुत से बच्चे भाई यहाँ पे यही पूछेंगे अगर 6 सेमेस्टर में भाई बैक या एब्सेंट हो जाते तो क्या होगा, तो, तो भाई आप लोगों को फिर इसका एग्जाम तो नेक्स्ट ईयर देना पड़ेगा, फिर वो चीज जो है आप लोगों के सेशन से पता लग जाएगी, आप लोगों का सेशन जो है वो लिखा आ जाएगा कि आपने एक साल जो है डिले कर दिया है, तो उससे भी साफ साफ चीज जो है पता लग जाएगी कि हाँ भाई आप लोगों ने जो है कोई ना कोई पेपर छोड़ा होगा या बैक आपकी आई होगी, तो वो चीज आपके सेशन से जो है पता लग जाएगी। पता लगाने वाले भाई वैसे तो स्टार वगैरह पे भी फोकस नहीं करते, लेकिन कुछ लोग होते हैं जो भाई जिनको नॉलेज होती है तो वो स्टार वगैरह पे फोकस करके पता लगा लेते हैं कि हाँ भाई आपके इस सब्जेक्ट में इस सेमेस्टर में बैक आई होगी। अब इस चीज का भाई सोल्यूशन क्या है, सोल्यूशन मैं देखो साफ सीधा सा आप लोगों को बताऊं, आप लोग जो है 6 सेमेस्टर तक अपने सारे बैक के एग्जाम और सारे जो छूटे हुए एग्जाम है क्लियर कर लो 6 सेमेस्टर तक। अगर आप क्लियर कर ले तो 6 सेमेस्टर तक सब कुछ, फिर भाई आप लोगों के सभी सब्जेक्ट्स में जो है स्टार लगा आ जाएगा, जिससे ये चीज क्लियर नहीं हो पाएगी देखने वाले को कि इसकी बैक आई थी या एब्सेंट आई थी। कहने का मतलब ये है अगर आप 6 सेमेस्टर तक वो सारे सब्जेक्ट्स क्लियर कर लेते हो, उनमें पास आउट हो जाते हो, तो आप लोगों का वो स्टार जो है जो पहले नहीं लगाया जा रहा था अब वो सारे सब्जेक्ट्स में लगा दिया जाएगा, यानी कि वो ठीक हो जाता है अगर आप पेपर दे देते हो तो। लेकिन अगर भाई आप 6 सेमेस्टर तक भी उसे क्लियर नहीं कर पाए और 6 सेमेस्टर के बाद आप लोगों को दो साल और मिलते हैं भाई ग्रेजुएशन में, तो उसमें आपने करा तो वो चीज़ आप लोगों की सेशन देख के ही पता लगा लेंगे कि हाँ भाई आपने जो है ये लेट ग्रेजुएशन करी है, सेशन से ही पता लग जाएगी, क्योंकि किस ईयर में स्टार्ट हुई है और किस ईयर में खत्म हुई है वो चीज़ वहाँ पे साफ साफ मेंशन होती है। तो I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि भाई मार्कशीट पे क्या इंपैक्ट पड़ता है आपके बैक वाले एग्जाम का और ER वाले एग्जाम का, या आप एब्सेंट वाला एग्जाम भी बोल सकते हो। और आप लोगों को सॉल्यूशन मैंने बता ही दिया कि 6 सेमेस्टर तक सारे एग्जाम क्लियर कर लो, फिर कोई भी इंपैक्ट जो है वो नजर नहीं आएगा आपकी मार्कशीट पे। बात कर लेते हैं भाई यहाँ पे डिग्री की, डिग्री पे क्या इंपैक्ट पड़ता। तो देखो भाई डिग्री पे सेमेस्टर वाइज तक कोई इंपैक्ट नहीं पड़ता, लेकिन अगर आपने ग्रेजुएशन मान लो 3 साल की होती है यूजुअली भाई, अगर 3 साल से एक भी सेमेस्टर आपने ज्यादा लिया तो वो चीज आप लोगों की सेशन में डिग्री में भी मेंशन हो जाती है कि आपने इस टाइम से इतने टाइम तक लिया है। तो देखने वाला साफ समझ जाएगा कि ग्रेजुएशन में इसने ज्यादा टाइम लिया है, इट मीन्स ये कहीं ना कहीं Fail हुआ होगा या इसने पेपर वगैरह छोड़ा होगा। तो यही इंपैक्ट पड़ता है भाई आप लोगों की डिग्री पे, और कोई इंपैक्ट नहीं पड़ता सेमेस्टर वाइज अगर आप लोगों को कोई भी पेपर छूटता है तो, या उसमें आप लोगों की बैक आती है तो। इसका भी साफ सीधा सा सॉल्यूशन यही है कि भाई 6 सेमेस्टर तक यानी कि 3 साल के अंदर अंदर जो है अपनी ग्रेजुएशन कंप्लीट कर लो, जितने भी बैक के जो भी एग्जाम थे या जो भी एबसेंट के थे वो कंप्लीट कर लो, फिर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अब लास्ट सॉल्यूशन भाई दोनों का मैं ये बताना हुआ आपको कि देखो भाई आप लोगों की डिग्री या मार्कशीट ज़्यादा मैटर नहीं करती है, आप कहीं भी जॉब लेने जाओगे या कहीं भी जाओगे तो वो चीज़ आप लोगों की ज़्यादा मैटर नहीं करती, मैटर करती है आप लोगों की नॉलेज कैसी है उस सब्जेक्ट्स के रिगार्डिंग, उस फील्ड के रिगार्डिंग। तो आप अपनी नॉलेज बढ़ाने पे ध्यान दो, डिग्री वगैरह मार्कशीट को कोई इतना ध्यान नहीं देगा अगर आपकी नॉलेज वगैरह अच्छी है तो। I hope आप लोगों को वीडियो से कुछ हेल्प मिली होगी। वीडियो पसंद आई तो लाइक जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।